हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। आज हम देखेंगे कि अमरूद में कटिंग किस तरह की जाए ताकि हमें अगली सीज़न में खूब सारे फल मिले। दोस्तों, अमरूद में वैसे तो देखा जाए तो साल में तीन बार फूल आते हैं और यदि हम इसकी अच्छी मेंटेनेंस करें, अच्छी देखभाल करें तो हम तीनों फल ले सकते हैं। पर आज हम जो बात करने जा रहे हैं तो अमरूद में गर्मियों के मौसम के फल लेने के लिए किस तरह कटिंग की जाए। गर्मियों में फल लेने वाली सीज़न को हम आंबे बहार भी कहते हैं और उसके लिए कटिंग किस तरह करनी चाहिए उसकी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो पूरी जानकारी पाने के लिए जुड़े रहिएगा वीडियो के अंत तक। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो आइए अब शुरू करते हैं हमारे इन अमरूद के पेड़ों की छटाई। मेरा ये जो अमरूद का बगीचा है ये मैंने 2018 में लगाया था और ये हाई डेंसिटी बगीचा है, यानी इसको मैंने नज़दीक नज़दीक लगाया है। इसमें मैंने जो अंतर लगाया है वो है रो टू रो आठ फुट है और पौधे से पौधे मैंने चार फुट रखा है। सो एक पौधे को मुझे करीब 24 चौरस फुट जगह में फैलाना है। इसके लिए मैं उसकी हाइट भी 6 से 7 फीट तक रखूँगा, करीब इतनी, और उसको चौड़ाई में मैं 6 फुट तक ले जाऊंगा, यानी दोनों बाजू एक एक फुट जगह खाली रहे, और लाइन में उसको 4 फुट तक रखूँगा ताकि वो एक दूसरे में पेनिट्रेट ना करे। पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मुझे लाइक ज़रूर करिए। मेरी दी हुई जानकारी उपयोगी लगे तो उसे शेयर ज़रूर करें और आपकी राय और सुझाव कमेंट बॉक्स में लिखें। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए नीचे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि हमारे तने पर से कोई नई फुटान आ रही है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कि तने पर से ये छोटी-छोटी नई फुटान आ रही है, तो हमें तने पर कोई फुट नहीं चाहिए, तो हम इसको निकाल लेंगे। ये काफ़ी छोटी है तो हम हाथ से भी निकाल सकते हैं, यदि बड़ी है तो हमें कटर के निकालना पड़ेगा। तो ये हो गया उसका पहला स्टेप। दूसरे स्टेप में यदि कोई डाली डैमेज हो गई है, जैसे ये डैमेज हो गई है, तो इसको हमें जड़ से निकालना है, क्योंकि ये जो डाली डैमेज होके नीचे झुक गई है उसमें पानी भरा रहेगा और सड़ान होगी, तो हम इसी सभी, सभी डालियों को निकाल देंगे। इसके बाद ये हमारी पहली है, पहली डाली है, ये दूसरी है और इसमें से ये निकली है वो तीसरी है। उसके बाद जो भी डालियाँ आती है उसको हमें कटिंग करनी है और यदि दूसरी या तीसरी डाली में कोई पेंसिल साइज से छोटी है तो भी इसको हम अभी कट कर लेंगे। अभी ये जो ख़राब हुई है इसको भी हम कट कर लेते हैं। अब ये देखिए आप, ये आधी सूखी हुई है, रोग वाली है, इसको भी निकाल रहे हैं हम। ये जो पतली है निकाल देंगे। ये जो पतली पतली डालियाँ है इसको हम निकाल रहे हैं। ये करीब पेंसिल के साइज़ की है तो उस पर थोड़ी फुटान आने के लिए छोड़ देते हैं इस तरह। अभी इसको लेते हैं। अब देखिए ये पतली जो भी आई है नीचे की तरफ झुकी है, उस सारी को मैं निकाल रहा हूँ। इस तरह हम सारी जो पेंसिल या उसे पतली थिकनेस वाली है उसको निकाल रहे हैं और जो भी टहनियाँ पतली पतली निकली है हम उसको भी निकाल लेंगे, तभी इसमें से नई फुटान आएगी और उस पर अमरूद बैठेंगे। तो ये देखिए जो भी पतली वाली डालियाँ है, अभी ये पेंसिल वाली है तो उसको ऊपर छोटी छोटी डालियाँ है वो निकाल देता हूँ मैं यहाँ से। ये देखिए ये भी पेंसिल वाली है, इसको मैं ऊपर से काट लेता हूँ। यहाँ से जो नई फुटान आएगी उसमें अमरूद बैठेंगे। अभी ये कोई छोटी ज़्यादा है तो उसको लम, कम लंबाई तक इस तरह में साफ़ करना है। हमें याद रखना पड़ेगा हमारा पौधा सिर्फ 32 स्क्वायर फुट में फैलने वाला है, तो हमें इस पर ज़्यादा से ज़्यादा चौंसठ डालियाँ रखनी है, ज़्यादा नहीं रखेंगे। ये देखिए अभी ये अच्छी डाली है पर बहुत लंबी है। अब इसको क्या कर रहे हैं, करीब यहाँ से इसको निकाल रहे हैं ताकि पौधे का शेप जो है वो छोटा बना रहे और जो भी फुटान आए वो मजबूत आए। देखिए छोटी छोटी सारी डालियाँ मैं निकाल के साफ कर रहा हूँ। जो पास में से फूटी है बिल्कुल नज़दीक से नई डाली के, वो भी सारी मैं निकाल रहा हूँ। आपकी डाली इस तरह हो जानी चाहिए। ये हमारी पहली डाली है, ये दूसरी है और ये तीसरी है। इसमें से जो फुटान आएगी उस पर फल लेने हैं। तो इस तरह हमें सभी पेड़ों की कटाई ख़त्म करनी पड़ेगी ताकि नई फुटान चालू हो जाए। हमें ये भी ध्यान रखना पड़ेगा हमें कोई भी पुरानी डाली या पत्ते नहीं छोड़ने हैं। यदि कोई डाली सूखी है बीच में तो उसको भी निकाल देंगे। ये देखिए हो गया। तो आप देख सकते हो कि प्रूनिंग के बाद हमारी डालियाँ ऐसे साफ दिखेगी।
तो दोस्तों, हमारी जब प्रूनिंग ख़त्म हो जाती है तो हमारा पौधा कुछ इस तरह का हो गया है अभी, और आप देख सकते हैं कि ये पौधा काफ़ी खुला खुला हो गया है। सूरज की धूप तने तक नीचे तक जाती है। आप देख सकते हो कि ये लाइन टू लाइन करीब छः फुट रह गया है और चौड़ाई में ये करीब चार साढ़े चार फुट रह गया है। तो ये एक दूसरे प्लांट में टच नहीं होगा। इसके बाद हमको क्या ध्यान रखना है कि हमने जो काटने के दौरान ये जो डालियाँ काटी है उसको अलग से इकट्ठा करके हमें सबको कंपोज या खाद बनाने के लिए अलग से जगह पे ले जाना पड़ेगा। हम इसको यहाँ ना छोड़ के वहाँ ले जाएंगे। उस वक्त एक ध्यान और रखना है, जो भी जो डिजीज़ वाली डालियाँ थी, रोग वाली, उसको हमें अलग से इकट्ठा करके जला देना है ताकि उसमें से जो रोग है वो आगे ना फैले। इसके बाद हम ये जो भी हमने घाव बनाए हैं, ये सभी घाव पर हम ब्लू कॉपर का सॉल्यूशन बना के उसको लगा देंगे ताकि वहाँ कोई इन्फेक्शन नहीं अंदर ना घुसे। इसके अलावा हम एक टका का कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का स्प्रे भी कर सकते हैं, जिससे हमने जो छोटे-छोटे घाव बनाए हैं उससे भी प्रोटेक्शन मिले और हमारे पौधे में किसी भी तरह का रोग दाखिल नहीं हो। यदि हम इतनी केयर इसकी रेगुलरली करते रहेंगे तो हमें ये पौधा लंबे समय तक काफ़ी अच्छे फल देगा। सो अभी के लिए हम हमारी ये सारी छटाई ख़त्म करेंगे और उसके बाद हम इस सब कचरे को उठा के कंपोस्ट में डाल देंगे। तो दोस्तों, अब आप देख सकते हो कि जो अमरूद के हमारे जो पौधे हैं उसकी प्रूनिंग हमने ख़त्म कर दी है और अभी आप देख सकते हो कि ये जो पौधे हैं अभी सारे खुले खुले हो गए हैं। हमने पुरानी कोई भी डाली जो पेंसिल से छोटी ही वो नहीं रखी है और आप पौधे की शेप देख सकते हो, वो खुला हुआ पौधा कप टाइप का है। ये देखिए आप, इस तरह है। सो इस तरह की शेप रखने से हमें सनलाइट, सूर्य प्रकाश पौधे के सेंटर तक मिलेगा और चारों बाजू से जो नई फुटान आएगी उस पर खूब सारे अमरूद बैठेंगे। इन पौधों में कुछ ही समय में नई फुटान आ जाएगी और उस पर जब अमरूद बैठेंगे तो उसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के अपडेट ज़रूर दूंगा। सो अभी के लिए इतना ही। Thank you.